दोस्तों, अगर आप लोग कस्टम ऑक्शन में पार्ट लेना चाहते हैं या पार्ट लेने का सोच रहे थे तो ये जो ऑक्शन आने वाला है ये वो ऑक्शन है जिसको आप लोग मिस नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि इस बार जो आइटम ऑक्शन में आए हुए हैं वो ट्रेडिंग आइटम है, यानी कि एक कॉमन आदमी भी इस आइटम को बहुत ही सस्ते दामों में ख़रीद के अच्छे प्रॉफिट मार्जिन के साथ मार्केट में रीसेल कर सकता है। तो क्या क्या आइटम है, कितनी क्वांटिटी में है, कब इसका इंस्पेक्शन है, यानी कि कब आप इस आइटम को देखने के लिए पोर्ट पर जा सकते हैं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। इस वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए और इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सभी देख रहे हैं मेरा चैनल Global Vyapar, जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, ऑक्शन के बारे में और बिजनेस के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं इंस्पेक्शन डेट की, यानी कि किस डेट में आप इस माल को देखने के लिए पोर्ट पर जा सकते हैं। डेट जो है वो है बारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक, यानी बारह जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई, और सिक्सटीन जुलाई को इसकी बिडिंग होगी ऑनलाइन। तो 12 जुलाई से 15 जुलाई के बीच में अगर आप लोगों ने mstc में रजिस्ट्रेशन कर रखा है, आपके पास mstc का कार्ड है या mstc का आईडी पासवर्ड है, अगर आप लोगों ने हमारे थ्रू रजिस्ट्रेशन किया है या किसी भी और के थ्रू रजिस्ट्रेशन किया है, तो आप उस कार्ड को दिखा के, उस आईडी पासवर्ड को दिखा के गेट पास बनवा के ICK TKD Tughlakabad port, यानी inland container depot Tughlakabad port, जो कि दिल्ली ओखला में है, वहाँ पर जाके कस्टम ऑक्शन में जो माल आया हुआ है उसको देख सकते हैं। बिफोर बिडिंग अपने हिसाब से वैल्यूएशन कर सकते हैं कि कितना वैल्यू इसका होना चाहिए जब मैं इसको बिडिंग करूँगा, क्या आप इस माल को ख़रीद के मार्केट में बेच सकते हैं। ये सारी चीज़ें डिसाइड करने के दिन जो है वो है बारह तारीख से पंद्रह तारीख। बारह तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में आप लोग जाके माल को देख सकते हैं, सारी डिटेल नोट कर सकते हैं। और सोलह तारीख को जब इसकी बिडिंग ऑनलाइन स्टार्ट होगी तो आप बिडिंग कर सकते हैं, और अगर आपकी बिडिंग सबसे हाईएस्ट होती है तो ये माल आपको मिल जाएगा दोस्तों। और अगर अब तक आप लोगों ने इसका रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं कि किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होता है, किस तरीके से आप बिना हैसल के अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और इस आने वाले ऑक्शन में पार्ट ले सकते हैं। इसके अलावा कई सारे और जो ऑक्शन आते रहते हैं इंडिया में और दिल्ली में, उन सारे ऑक्शन में किस तरीके से पार्ट लगते हैं, पार्ट ले सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर जल्दी से कॉल करिए और पता करिए। तो ये तो बात हो गई आप किस दिन जा सकते हैं, किस तरीके से जा सकते हैं, क्या प्रोसीजर है जाने का। mstc में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए जिसके थ्रू आप गेट पास बना के इस माल को देखने के लिए जा सकते हैं। अब बात करते हैं मुद्दे की और सीधे आते हैं उस आइटम्स पे जो आइटम इस बारी ऑक्शन में खुलने वाले हैं, जिस आइटम को आप बारह से पंद्रह तारीख के बीच में देखना देखने जा सकते हैं। कौन कौन से आइटम इस बारी ऑक्शन में आए हुए हैं वो डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, इस बारी जो जो आइटम आए हुए हैं इसमें देखिए बहुत ही जनरली क्या होता है कि जनरली ऑक्शन में जो आइटम आते हैं ना वो कहीं ना कहीं ओल्ड क्लोथ्स और मेटल स्क्रैप और copper scrap, aluminium scrap, scrap के आइटम ज़्यादा रहते हैं। कस्टम ऑक्शंस में तो कभी कभार दूसरे प्रोडक्ट्स आ भी जाते हैं, बट जो जनरल दूसरे ऑक्शंस होते हैं उसमें कौन से आइटम आते हैं उसके बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। मैं आई कार्ड में डाल दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो उस वीडियो को जाके आप देख सकते हैं कि क्या प्रोसीजर होता है, कौन से आइटम्स जनरली ऑक्शन में आते हैं, किन लोगों को ऑक्शन में पार्ट लेना चाहिए, क्या आप उन लोगों में से हैं जिनको ऑक्शन में पार्ट लेना भी चाहिए, या अगर आप ऑक्शन में पार्ट लेते हैं क्या आपके लिए वेस्ट ऑफ मनी तो नहीं है। तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, अच्छा लगे तो उस वीडियो को भी लाइक कर देना। तो उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा, मैंने पूरी डिटेल में डिस्कस किया है कि किस तरीके से ऑक्शन होता है और क्या कैसे कैसे सारा प्रोसीजर होता है और कौन लोगों को आग बंद करके ऑक्शन में पार्ट लेना चाहिए और किन लोगों को ऑक्शन में पार्ट नहीं लेना चाहिए। तो डिस्कस करते हैं इस बार जो ऑक्शन में पार्ट लेना चाहते हैं तो इस बारी कौन कौन से आइटम ऑक्शन में आए हुए हैं।
तो सबसे पहले जो है ये है Glassware, यानी ग्लास का आइटम आया हुआ है। वो कप प्लेट होते हैं ना ग्लास के, Glassware टेबल के ऊपर जो लगाते हैं खाने पीने वाले, वो Glassware इस बार आए हुए हैं। चार लॉट हैं Glassware के, यानी चार कंटेनर हैं, एक लॉट यानी एक कंटेनर, चार कंटेनर हैं ग्लास ग्ला, Glassware के। ओल्ड क्लोथ्स के देखिए इस बार भी बहुत सारे कंटेनर हैं। और मैं बता दूं ये कंटेनर्स के जो डेट है ना, अराइवल डेट, ये 1998 से लेके 2016, 17, 19 तक के कंटेनर हैं। इसमें अलग अलग डेट है, ये सारी डिटेल भी हम बताएंगे आप लोगों को आगे। तो ओल्ड क्लोथ्स के जो है, यानी वो आपको बताइए कि मैंने पुरानी वीडियोज़ में दिखा रखा है जो पुराने क्लोथ के कंटेनर हैं। अब ओल्ड क्लोथ खरीदता कौन है? ओल्ड क्लोथ का जो मार्केट है ना, वो पता नहीं लोग क्यों इतना कूड़ा इंपोर्ट करते हैं जब हमारे इंडिया में इतना ओल्ड क्लोथ पड़ा है। वैसे मैं बता दूँ ओल्ड क्लोथ का यूज़ क्या होता है। ओल्ड क्लोथ को लेकर स्वीपिंग क्लोथ्स वगैरह बनाते हैं, रिसाइकल करके उसको नए क्लोथ्स में भी बनाते हैं कि नहीं बनाते, बट मेरे नॉलेज में जो है वो स्वीपिंग क्लोथ्स वगैरह बनाने में काम आता है। बड़े बड़े नेवी और आर्मी आर्मी के उसमें भी ये यूज़ होता है, स्वीपिंग एज स्वीपिंग क्लोथ्स। तो Glassware हो गया, ओल्ड क्लोथ्स के तेईस कंटेनर हो गए। स्टोन टाइल्स, टाइल्स का एक कंटेनर है। Marble ब्लॉक के नौ कंटेनर है। पॉलिश्ड Marble स्लैब का एक कंटेनर है। Marble ब्लॉक यानी Marble ब्लॉक और Marble स्लैब में आपको फ़र्क पता होना चाहिए क्या है। Marble ब्लॉक जो है वो पूरा का पूरा ब्लॉक है, उसको काट के स्लैब बनाया जाता है। तो वो ब्लॉक का जो कंटेनर है वो नौ कंटेनर है। पॉलिश्ड Marble स्लैब का एक कंटेनर है, यानी कि कंप्लीट पॉलिश्ड है, उसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा लो और मार्केट में बेच दो, सीधा कंज्यूमर को वो बिक जाएगा। Marble Marble और क्या कहते हैं, नॉन पॉलिश्ड Marble स्लैब के चार कंटेनर हैं। Fabric रोल, Fabric के चार कंटेनर हैं, जिसमें से एक कंटेनर जो है वो पॉलिस्टर Fabric है और बाकी तीन कौन से Fabric है वो इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा है। उसके बाद ब्रेक शू पैड, यानी वो जो ब्रेक में लगता है ना गाड़ियों के ब्रेक शू, उस ब्रेक शू पैड का भी एक कंटेनर आया हुआ है इस बारी। इसके अलावा एक बहुत बढ़िया कंटेनर आया हुआ है, आ, वो है मिक्स्ड लॉट, यानी पेप उसमें क्या क्या आइटम है बता देता हूँ आप लोगों को। Paper bag, wooden pen stand, jumping rope, colour pencil,
Pen stand, correction tape, lighting glass, फिर giant grabber handle, wallpaper rolls, bucket window cleaner, dust pan and broom stand, microfiber mop, microfiber cloth होता है, wooden pen stand, stole box, side bag, ladies bag, carpet roll, jumbo size, microfiber mop refill, ठीक है, पिलो, मैग्नेट्स।
क्रीटस, कैप्सूल, ये सारा चीज़ एक ही कंटेनर में आया हुआ है। इसको हम लोग मिक्स कंटेनर कहते हैं। इसको क्लियरेंस, इसका क्लियरेंस कराना ना ऑलरेडी थोड़ा सा ट्रिकी होता है, कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, वैल्यूएशन का ध्यान रखना पड़ता है, पेपर फाइलिंग करने पे कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। तो I guess उसी वजह से ये कंटेनर अटका हुआ, क्योंकि हम लोग भी मिक्स का कंटेनर करते हैं तो मुझे पता है कि कितना कॉम्प्लिकेटेड होता है मिक्स का कंटेनर क्लियरेंस कराना। तो ये हो गया मिक्स का कंटेनर, ये देखने में बड़ा मज़ा आएगा, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा उस दिन लाइव वहाँ पे। फिर एक है टफ एंड ग्लास का, जो टफ एंड ग्लास है जो अलग अलग खिड़कियों में यूज़ होता है, फ्रिज के उसमें ग्लास में यूज़ होता है। टफ एंड ग्लास का एक कंटेनर आया हुआ है। वेस्ट प्लास्टिक पॉलीयूरिथीन, मतलब पॉलीथीन जिससे बनता है रोल, उस रोल का एक कंटेनर आया हुआ है। मिरर पैलेट, यानी मिरर पैलेट हो गया आपका वो जो फ्रेम बन के आता है ना मिरर का पूरा, आपको सीधा लेना है और दीवार पर टांग देना है, उसका एक कंटेनर आया हुआ है।
Jewellery प्लांट, हाँ ये Jewelry प्लांट ये बड़ा एक्साइटिंग एक्साइटिंग सा प्रोडक्ट है। Jewelry प्लांट क्या होता है कि जो आप लोग Jewelry वगैरह में देखते हैं आजकल वो वो लोग वाग प्लांट और ग्रीनरी पहनते हैं, मतलब Jewelry के फॉर्म में, ऐसे नेकलेस हो गया आपका, इयरिंग्स हो गया, लड़कियां पहनती हैं बहुत ज़्यादा, उसका भी एक कंटेनर आया हुआ है। प्लास्टिक फ्लावर यानी आर्टिफिशियल फ्लावर्स का भी एक कंटेनर है। तो ये जो लॉट था ये था आपका <clears throat> 60 Containers का लॉट। इसके अलावा एक और लॉट है, उसमें भी मैं बता दूं क्या क्या है। उसमें भी देखिए रफ Marble ब्लॉक है, एक कंटेनर रफ Marble ब्लॉक का उसमें भी है। ओल्ड क्लोथ्स के कंटेनर उसमें 5 है। Ball set, jug set, ETC, ये सारी चीज़ें एक कंटेनर है। तो ये सारे इंटरेस्टिंग आइटम आए हुए हैं इस बार। अगर आप लोगों ने अब तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो जल्दी से रजिस्ट्रेशन करो और जाके देखो। रजिस्ट्रेशन में करने के बाद 2 से 3 दिन में आपका आईडी पासवर्ड जनरेट हो जाता है। उस आईडी पासवर्ड के थ्रू आप जाके इस आ, इन सारे इंस्पेक्शन डेट को जाके या सारा आइटम देख सकते हैं और फिर बाद में बोली भी लगा सकते हैं अगर आप लोग आप लोगों को लगता है कि आप लोग इसको खरीद के अच्छे दामों पर बेच सकते हैं आगे। तो नीचे देखिए नंबर पर जल्दी से कॉल करो, Mr. Saurabh मिलेंगे, वो सारा आपको गाइड कर देंगे, फटाक से आपका काम हो जाएगा बिना हैसल फ्री। तो जल्दी से कॉल करो। फिर है आयरन फ्रेम, एक कंटेनर का। मेटल स्क्रैप, देखिए मेटल स्क्रैप तो हमेशा ही होता है, स्क्रैप का कंटेनर हमेशा ही ऑक्शन में आ रखा होता है। और जो लोग स्क्रैप, मैंने इससे पहले भी बताया था कि जो लोग स्क्रैप में डील करते हैं ना, वो लोग तो आंख बंद करके आ, क्या कहते हैं MSTC का रजिस्ट्रेशन करा लो, क्योंकि कस्टम ऑक्शन के अलावा और भी जो बहुत सारे ऑक्शन होते हैं उसमें मेजॉरिटी ऑफ आइटम जो होता है वो स्क्रैप का ही होता है। और क्यों होता है वो मैंने वीडियो में डिस्कस कर रखा है ऑलरेडी, जाके ये आई बटन वाला वीडियो देखो, डिस्क्रिप्शन वाला वीडियो देखो, आप लोगों को सारा क्लियर हो जाएगा। अब इसके अलावा सर्विंग स्पून, प्लेट और एप्रन का भी एक कंटेनर आया हुआ है। मतलब आपका पूरा किचन आइटम इस बारी आया हुआ है, किचन के बहुत सारे आइटम आए हुए हैं इस बारी। Bracket hinges machine, bracket and hinges and machine part of assorted size, वो हिंजेस वगैरह होते हैं ना हार्डवेयर आइटम, उसका भी एक कंटेनर आया हुआ है। एलॉय स्टील के, स्टील एलॉय के 31 कंटेनर आए हुए हैं इस बारी। फुट मसाजर का एक कंटेनर आया हुआ है। यार फुट मसाजर कोई लेता है ना और मेरे वीडियो देख के लेता है तो यार मेरे को भी भिजवा देना एक please. Baby cloth in bag का एक कंटेनर है। कार्ल रॉसी वाइन जो मैंने इससे पहले भी आप लोगों को दिखाया था लाइव ऑक्शन में जाके, लास्ट वाले ऑक्शन में, वो कंटेनर किसी ने बोली नहीं लगाई या किसी को अलॉट नहीं हुआ, पता नहीं क्या हुआ था, वो दोबारा रोल ओवर होके इस वाले ऑक्शन में आ गया है। तो ये था 57 Containers का लॉट और इससे पहले जो डिस्कस किया वो था आपका 60 Containers का लॉट। तो यानी टोटल हो गए 117 Containers का लॉट। तो 117 Containers का लॉट इस बारी आया हुआ है। बहुत बड़ा ऑक्शन है और आइटम भी ऐसे आइटम है जो कि एक नॉर्मल बंदा लेके, एक छोटा मोटा बिजनेसमैन लेके आगे मार्केट में अच्छे दामों पे रीसेल कर सकता है। तो अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है कि आप लोग ऑक्शन में पार्ट लेना चाहते हैं और चाहते हैं कि थोड़ा अच्छा प्रॉफिट कमाएं, एज अ बिजनेस इसको परस्यू करें, एज अ साइड हसल इसको परस्यू करें, तो जल्दी से रजिस्ट्रेशन करिए। अभी टाइम है इस ऑक्शन के इंस्पेक्शन में, इस ऑक्शन को आने में 2 से 3 दिन में आपका रजिस्ट्रेशन होके आ जाता है आईडी पासवर्ड। तो जल्दी से रजिस्ट्रेशन करके आप इस ऑक्शन में जा सकते हैं। इसके अलावा और भी कई तरह के कस्टम्स के अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जिस जो कि एक बार रजिस्ट्रेशन करने के बाद ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये की फ़ीस होती है, वो पे करने के बाद आपका लाइफ टाइम के लिए हो जाता है। आप लाइफ टाइम अगर कोई भी उल्टा सीधा बोली लगा के आपकी बाद में जाके आपका आईडी पासवर्ड कैंसिल नहीं होता है तो आप जाके कभी भी जाके MSTC में पार्ट ले सकते हैं, ऑक्शन में पार्ट ले सकते हैं MSTC के थ्रू जितने ऑक्शंस होते हैं उसमें। आ, ये जो मैंने अभी चीज़ें डिस्कस करी हैं, इसको अगर आप लोग और डिटेल में जाना चाहते हैं कि कौन सा कंटेनर किस डेट में आया हुआ था, उसके अंदर क्या माल है, कितनी क्वांटिटी में है, वेट कितना है, तो उसके लिए मैं नीचे लिंक दे दूंगा। आप उस पर लिंक लिंक पे दो लिंक होएगा, एक होगा साठ कंटेनर वाले सिक्सटी सिक्सटी Containers वाले का, एक होगा 57 Containers वाले का। उन दोनों लिंक पे आप बारी बारी क्लिक करके पूरी की पूरी लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हर एक कंटेनर के आगे उसका आइटम, उसका वेट, उसका अराइवल डेट लिखा होता है। बहुत ईजी होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जाके वहाँ से पूरा का पूरा लिस्ट डाउनलोड करके देख सकते हैं। लिस्ट निकाल के रजिस्ट्रेशन करने के बाद वो लिस्ट अपने साथ ज़रूर लेके जाइएगा ताकि आपको वहाँ पे माल सॉर्ट करने में आसानी हो। तो ये था जो एक बहुत ही अच्छा ऑक्शन आने वाला है बारह से पंद्रह तारीख के बीच में, जिसकी इंस्पेक्शन डेट है, सोलह तारीख की उसकी ऑनलाइन बिडिंग है। तो ये सारी डिटेल मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस करी है। और वीडियो अगर आप लोगों को अब तक अच्छा लगा है तो लाइक तो बिल्कुल करके जाना और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के videos related to import export custom clearance, बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज़ लाता रहता हूँ। तो आज का वीडियो यहीं तक था दोस्तों, मिलते हैं किसी और ऑप्शन में किसी और इंपोर्ट एक्सपोर्ट के वीडियो के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।